Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender math classes. देखिए फ्रेंड्स, exercise 11.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे हम। क्या कहता है, draw a circle of radius 3 centimetre. हमने एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसकी रेडियस 3 सेंटीमीटर है। Take any two points P and Q on one of its extended diameter. कहता है कि आपने दो पॉइंट लेने हैं, ठीक है, पी और क्यू नाम उनको लेना है, और वो कहाँ लेने हैं आपने, जो आप इसका जो सर्कल का डायमीटर रहेगा उसको एक्सटेंड करेंगे आप, और फिर वो पॉइंट लेने हैं, और वो point each at a distance of 7 centimetre from its centre. वो इसके सेंटर से हर एक पॉइंट जो है वो कितनी दूरी पे रहेगा, 7 सेंटीमीटर की दूरी पे रहेगा। आपने ड्रॉ करने हैं tangents to the circle from these two points P and Q. फिर आपने क्या करना है, इन पी और क्यू पॉइंट्स से आपने इस सर्कल पे टेंजेंट ड्रॉ करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 3 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ करेंगे, ठीक है। आपने 3 सेंटीमीटर इसके अंदर ले लेना है, प्रकार में आप क्या करेंगे, 3 सेंटीमीटर ले लेंगे भाई, क्लियर। और आपने एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है, ये आपने एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है, हो गया भाई। इसको मान लेते हैं हम इसके सेंटर को क्या नाम ले लेते हैं, चलो इसको ओ नाम ले लिया, क्लियर है। अब आपने क्या करना है, देखो इसने बोला है ये कितने सेंटीमीटर का है अपना, 3 सेंटीमीटर का। इसने बोला है कि इसके डायमीटर को आपने एक्सटेंड करना है। पहले आप इसका डायमीटर बनाएंगे तो सेंटर से होती हुई जो लाइन जाएगी वही होती है अपनी क्या, डायमीटर। क्लियर है भाई, ये हो गया इसका डायमीटर, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये है इसका सेंटर, आपने इसके सेंटर से 7 सेंटीमीटर की दूरी पे इस डायमीटर को एक्सटेंड करना है, और कितना करना है, 7 सेंटीमीटर तक लेना है। ये 7 सेंटीमीटर हमने ले लिया भाई, ये पॉइंट, ठीक है। और इधर भी आप सेंटर से, सेंटर से 7 सेंटीमीटर ले लेंगे, ठीक है। तो 7 हमने इधर ले लिया। इन पॉइंट्स को क्या नाम देना है आपने, इसने बोला है take 2 points P and Q, तो एक को आप पी पॉइंट नाम दे दें, ये सेंटर से दूरी है 7 सेंटीमीटर, ओपी है 7 सेंटीमीटर, और ये एक साइड क्या लिख दें हम, क्यू। इसने बोला है ना <clears throat> P और क्यू दो पॉइंट हैं। अब क्या करना है भैया आपको, आपने ड्रॉ करने हैं टेंजेंट, ठीक है, कहां से, पी और क्यू से। तो पी और क्यू से टेंजेंट ड्रॉ करने हैं आपने। तो देखें आप क्या करेंगे, इसकी कंस्ट्रक्शन हम साथ के साथ लिख लेंगे। क्या किया है आपने, यहाँ तक हम कंस्ट्रक्शन लिखते हैं यहाँ।
कंस्ट्रक्शन की बात करें तो सबसे पहले हमने क्या किया, थ्री सेंटीमीटर का रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ किया है आपने ओ को सेंटर लेते हुए। तो आप लिखेंगे स्टेप फर्स्ट, क्या लिख दें भाई, स्टेप फर्स्ट क्या किया आपने, draw a circle, draw a circle of radius three centimetre, radius three centimetre taking O as a centre. ठीक है, ओ को एक सेंटर लेते हुए आपने क्या किया, थ्री सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ किया। क्लियर। फिर आपने क्या किया भाई, फिर आपने किया है सर्कल ड्रॉ करने के बाद एक्सटेंड किया है ना आपने डायमीटर को। तो आप क्या लिखेंगे, ये दो पॉइंट लिए गए हैं पी और क्यू पॉइंट, क्या करके, डायमीटर को एक्सटेंड करके। ये जो डायमीटर था आपका इसको एक्सटेंड करके आपने पी और क्यू पॉइंट लिए हैं। तो आप लिखेंगे take two points, take two points, और वो पॉइंट क्या क्या है, P and Q on one of its, one of its extended diameter, extended diameter such that, इस प्रकार हैं वो पॉइंट कि ओपी और ओक्यू कितना है आपका, सेवन सेंटीमीटर। क्लियर है भाई, आपने पी और क्यू इस प्रकार लिए हैं इस डायमीटर को एक्सटेंड करके कि इस प्रकार हैं कि ओपी इक्वल है ओ क्यू के और वो कितने हैं सेवन सेंटीमीटर। क्लियर है। अब आपने क्या करना है, ये जो ओपी है, ओपी और ओ क्यू को अब आपने क्या करना है, बाइसेक्ट करना है। तो ओपी और ओ क्यू को बाइसेक्ट करेंगे तो हम आधे से ज़्यादा अपने प्रकार को खोल लेंगे, ठीक है, और हमें इसको क्या करना है, बाइसेक्ट। यही करते हैं ना हम, जिस पॉइंट से आप टेंजेंट ड्रॉ करते हैं वहां से उस जिस सर्कल पे आप कर रहे हैं उस सर्कल के सेंटर की जो दूरी होती है उसको डिस्टेंस को आधे से उस डिस्टेंस को हम क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, है ना। और उसके बाद देखो आपने आधे से ज़्यादा इसको सेंटर से और इस लाइन को आधे से ज़्यादा ले लिया और अब आप क्या करेंगे इसको बाइसेक्ट। तो एक आर्क ऊपर लगाएं और एक नीचे की साइड लगा दो आप। क्लियर है भाई। एक पी पॉइंट से लगा दें, जैसे आपने ओ से लगाई है ऐसे ही एक यहाँ से लगा दें, एक यहाँ लगाओ और एक यहाँ लगाएंगे। अब ये नहीं कट की तो फिर से लगा लेंगे ओ से, हमने थोड़ा और लगाएंगे आर्क को इधर और इधर। क्लियर। अब आपने क्या करना है कि जहां ये कट कर रही हैं उनको क्या करना है भाई, आपने ये देखिए भाई थोड़ा सा हमने इसको ये ठीक है, आप सही ड्रॉ कर लेंगे इसको जहां ये कट करती हैं। ये जो पॉइंट आ गया ये क्या आ गया इन दोनों का मिड पॉइंट, ठीक है, इसका क्या आ गया ये मिड पॉइंट। इसको हम नाम ले लेते हैं कुछ भी, मान लिया हमने इसको नाम ले लिया एम, क्या नाम ले लिया एम, ठीक है भाई। और सिमिलरली अब आपने इसका मिड ओ क्यू का भी करना है, तो ओ क्यू का मिड करना है तो अब आपने ओ से रख के एक आर्क इस साइड भी लगा लें भाई, एक आर्क ये लगा दी और एक आर्क ये लगा दी, ठीक है। और क्यू से रख के भी लगा दें तो क्यू से रख के लगाएंगे तो एक आर्क ये लगा दी और एक ये आर्क ये लगा दी, ठीक है। अब आपने ये अपना क्या आ गया, बाइसेक्ट हो गया भाई, ये ओ क्यू क्या हो गया बाइसेक्ट, दो बराबर पार्ट में डिवाइड हो गया। ये पॉइंट आ गया, मान लेते हैं इसका ओ क्यू का मिड कितना आ गया, एन नाम रख लेते हैं, ठीक है भाई। आपने बाइसेक्ट कर दिए, इसका नाम क्या रख लिया आपने, एन। अब आपने क्या करना है, जो ओ एम जितना आपका आया है ओ एम, ठीक है, ओ एम को आपने माप लेना है और एम को सेंटर मानते हुए आपने एक सर्कल ड्रॉ करना है। क्या करना है, एक सर्कल ड्रॉ करना है आपने। वो जो सर्कल है वो ओ और पी पॉइंट से होते हुए जाएगा, क्योंकि वो मिड पॉइंट है ना, एम, एम मिड पॉइंट है, तो ओ और पी से होता हुआ जाएगा भाई, ठीक है, ओ और पी से होके जा रहा है ये। ये जो सर्कल अब आपने ड्रॉ किया है, सिमिलरली एन पॉइंट पे रख के भी आपने एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। एन पॉइंट पे रख के भी आपने एक सर्कल और ड्रॉ कर लेना है। अब यहाँ पे देखें तो इन सर्कल्स, ये जो पहले अपना सर्कल था शुरू में, अब जो ये सर्कल बनाए हैं, ये बनाया है हमने जो एम पे रख के सेंटर मानते हुए उसने इस सर्कल को यहाँ कट किया और यहाँ कट किया, ठीक है। इनके नाम रख लेते हैं हम, मान लिया हम इसके नाम रख लेते हैं, जैसे इसमें है पी क्यू है तो हम आर एस रख लेते हैं भाई, आर है ये पॉइंट और ये क्या है, एस है, ठीक है। और ये पॉइंट इस, इस सर्कल को, ये जो दूसरा सर्कल बनाया था उसने यहाँ और यहाँ कट किया, तो इसको हम नाम रख लेते हैं आर एस टी और यू। आप कोई भी नाम इनको रख सकते हैं, ठीक है। फिर क्या करना है आपने, आपने पी आर को ज्वाइन कर देना है, आर से टच होते हुए लाइन आपने ड्रॉ कर देनी है। टच होते हुए क्यों, क्योंकि ये क्या किसका काम कर रहा है, टेंजेंट का, और टेंजेंट एक पॉइंट से होके निकलती है भाई, ठीक है। यहां भी आपने सिमिलर कर देना है।
दो पॉइंट से नहीं निकाल देना है सर्कल के अंदर से, नहीं तो सीकेंट बन जाएगा आपका। क्लियर है? और अब क्यू पॉइंट से ये जो आपने टी पॉइंट नाम लिया है वहाँ से होती हुई लाइन एक ये हो गई और एक इधर से हम ड्रॉ कर देते हैं भाई यू से, क्यू यू। ये क्या आ गई अपने यहाँ, ये ज़्यादा एक्सटेंड हो गई है, यहाँ तक ये एक्सटेंड करना है भाई आपको, ठीक है। अब देखें <clears throat> जो ये पी आर और पी एस जो हैं वो क्या आ गए, रिक्वायर्ड टेंजेंट आ गए। इसने बोला था ना कि draw tangent to the circle from these two points P और क्यू। पी और क्यू पॉइंट से आपने क्या करने थे, टेंजेंट ड्रॉ करने थे इस सर्कल पे, और वो हो गए पी आर और पी एस, और यहाँ से क्या हो गया क्यू टी और क्यू यू। क्लियर है? अब हम इसकी कंस्ट्रक्शन लिखेंगे। तो देखें हम दो पॉइंट लिख चुके हैं इसके, कहाँ तक, जहाँ तक आपने इसको एक्सटेंड कर लिया था डायमीटर को। क्लियर है भाई? अब आप लिखेंगे नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखें हम, उसके बाद आपने क्या किया, आपने बाइसेक्ट किया किसको, ओपी को और ओ क्यू को, है ना। आप क्या लिखेंगे, bisect, bisect OP and O Q. OP और ओ क्यू को क्या किया आपने, बाइसेक्ट किया। और हमने क्या लिया, एम को ओपी का मिड पॉइंट लिया और एन को किसका मिड पॉइंट लिया, ओ क्यू का। तो हमने लेट कर लिए, let M be the mid point of, mid point of OP and N be the mid point of, mid point of O Q. ठीक है, एन किसका मिड पॉइंट है, ओ क्यू का है। फिर आपने क्या किया उसके बाद में, उसके बाद में आपने भाई ये सर्कल ड्रॉ किया, ये सर्कल ड्रॉ किया, और फिर क्या किया, ये सर्कल ड्रॉ किया। तो ये सर्कल ड्रॉ करेंगे तो एम को सेंटर मानते हुए और ओ एम को रेडियस लेते हुए ही तो किया है आपने। ठीक है, देखिए जो कंस्ट्रक्शन लिख रहे हैं वो आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, आपने कैसे इसको बनाया है वही लिखना है बस, आप मेरे से बेहतर लिख सकते हैं इसको। फोर पॉइंट देखिए तो आपने क्या किया, draw a circle, draw a circle taking, taking M as centre, किसको सेंटर मानते हुए, एम को सेंटर मानते हुए, एंड ओ एम को क्या लिया आपने, O M as radius, O M को रेडियस लेते हुए और एम को सेंटर मानते हुए आपने क्या किया, एक सर्कल ड्रॉ किया। और हम ये मान रहे हैं कि इसने ये जो सर्कल था अपना जिसकी रेडियस कितनी थी थ्री सेंटीमीटर, उसको आर और एस पे कट किया है ना भाई। तो आप क्या लिखेंगे, let this circle, let this circle, this circle का मतलब जो ये सर्कल अब आपने बना दिया है, this circle cut the circle, cut the circle which have radius, which have radius is equal to 3 centimetre, जिसकी रेडियस कितनी थी, 3 सेंटीमीटर। एट पॉइंट, किस पॉइंट पे कट किया इसने, at point R and S. Clear है भाई? देखें आपने ड्रॉ किया एक सर्कल एम को सेंटर लेते हुए और ओ एम को रेडियस मानते हुए, और इस सर्कल ने कट किया सर्कल को, कौन से सर्कल को, जिसकी रेडियस 3 सेंटीमीटर थी आपकी, ये बीच वाला था ना, किस पॉइंट पे, पॉइंट आर पे और एस पे। ठीक है, सिमिलरली आप इसके, इस वाले सर्कल के बारे में लिखेंगे। अब क्या लिखेंगे, पॉइंट फाइव स्टेप फाइव लिख देते हैं हम, क्या कि ड्रॉ ए सर्कल, दूसरा सर्कल भी तो ड्रॉ किया है ना आपने, draw a circle taking N as centre, N as centre and O N as radius, O N को रेडियस लेते हुए हम लेट करते हैं। देखो एन को सेंटर लेते हुए और ओ एन को रेडियस लेते हुए आपने ये सर्कल ड्रॉ किया है। हम ये मान रहे हैं कि इस सर्कल ने जो अभी ड्रॉ किया है आपने, इस सर्कल ने ये जो 3 सेंटीमीटर वाला सर्कल था उसको पॉइंट टी पे और यू पे कट किया है। ठीक है भाई, आप क्या लिखेंगे, let this circle, this circle cut the circle which have radius, which have radius is equal to 3 centimeter at point T and U। कर दिया भाई, ठीक है। फिर आपने क्या कर दिया, कट करने के बाद में आपने क्या किया था, आपने ज्वाइन किए थे भाई, आपने पॉइंट पी आर को, पी एस को, क्यू टी को और क्यू यू को क्या किया, ज्वाइन किया। तो आप लिखेंगे join P R, P R, P S, Q T और एंड क्यू यू को आपने क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया भाई। ठीक है, यही किए थे हमने ज्वाइन। अब क्या लिखेंगे, ये क्या है, यही तो रिक्वायर्ड टेंजेंट्स थे, यही तो इसने बोला था कि ड्रॉ टेंजेंट ड्रॉ करें पी और क्यू पॉइंट से, पी और क्यू पॉइंट से ये टेंजेंट ड्रॉ हो गए। तो आप लिखेंगे hence, hence number 7 point बना देंगे, hence P R और P R P S and P R और पी एस तो भाई इस साइड से हो गए, पी पॉइंट से पी आर और P S, and Q T और क्यू यू इस साइड से हो गए tangent, Q T, Q T and Q S are the required tangents. क्या है ये? रिक्वायर्ड टेंजेंट्स हैं। यही तो आपने <clears throat> निका बताने थे भाई, यही तो आपने ड्रॉ करने थे, ठीक है, और वो आपने कर दिए। अब देखेंगे इसकी जस्टिफिकेशंस फ्रेंड्स। देखें जस्टिफिकेशन जब आप देखेंगे तो उसके लिए आप जस्टिफिकेशन देंगे तो आपने ओ आर को क्या कर लेना है, ज्वाइन कर लेना है। ओ आर को क्या कर लेंगे आप, ज्वाइन कर लेंगे। क्लियर है? ओ आर को ज्वाइन करेंगे तो ये जो टेंजेंट और ये जो ओ आर है इसके बीच में कितने डिग्री का एंगल बनेगा भाई, 90 डिग्री का। तो अब आप जस्टिफिकेशन देंगे इसकी, देखें जस्टिफिकेशन, देखिए अगर आपसे जस्टिफिकेशन पूछता है तो आपको आनी चाहिए, पूछ लेता है भैया एग्जाम में। तो जस्टिफिकेशन देखें तो आपने क्या किया यहाँ पे, सबसे पहले आपको करना क्या है, प्रूव क्या करना है। देखो क्या प्रूव करेंगे आप, टू प्रूव, हमें प्रूव करना है कि P R P S and Q T Q S जो है, यहाँ पे आप एंड हटा देंगे भले ही क्यू टी और क्यू एस, ठीक है, कोमा लगा लेंगे बीच में, Q T Q S are tangents. ये क्या है भाई, टेंजेंट्स हैं, ये बात आपने प्रूव करनी है, ठीक है। ये हम प्रूव कर रहे हैं अब, टू प्रूव ये हम करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे ये प्रूव करेंगे, आप प्रूव ही लिख लें टू प्रूव के बजाय। यहाँ पे देखें तो कैसे करेंगे, सबसे पहले आपने क्या किया, ओ आर को ज्वाइन करवाया। किसको ज्वाइन करवाया, ओ आर को। आप लिखेंगे ज्वाइन कर लिया आपने किसको, ओ आर को। क्लियर है? तो देयरफॉर एंगल जो है, आप देखिए ये जो एंगल दिख रहा है आपको ओ आर पी, ये 90 डिग्री का है। क्यों है ये 90 डिग्री का? अगर आप गौर से देखेंगे तो ये जो सर्कल बन रहा है, ये इसकी ये जो एंगल आया है वो इस सेमी सर्कल में है कि नहीं। देखो ओपी किसका काम कर रहा है, इसके लिए डायमीटर का काम कर रहा है ना इस सर्कल के लिए ओपी। तो ये जो एंगल बन रहा है किसमें बन रहा है, सेमी सर्कल में। और सेमी सर्कल में बना हुआ एंगल क्या होता है, 90 डिग्री, ठीक है। तो आप लिखेंगे कि angle P R O R P, कैसे भी लिख दें, आर बीच में रहेगा, O R P, O R P is equal to 90 degree. Clear है भाई, क्यों है? Angle in semi circle, semi circle ठीक है, अब सेमी सर्कल में एंगल हो गया और हमें ये जब एंगल ये 90 डिग्री का हो गया, इसका मतलब क्या हो गया कि ओ आर परपेंडिकुलर हो गया पी आर पे, ऐसा आप लिख सकते हैं। O R therefore O R perpendicular है किस पे, पी आर पे। क्लियर है। और आपको ये भी पता है एंड दूसरा हमें ये भी पता है कि ओ आर यहाँ पे क्या है, रेडियस है सर्कल की। कौन से सर्कल की, इस सर्कल की, ये जो दिख रहा है अपने को अंदर दिख रहा है उसकी रेडियस ही तो है ये। तो आप क्या लिखेंगे, एंड ये परपेंडिकुलर है एंड ओ आर क्या है, O R is radius of circle. ठीक है, तो यहां से क्या बात इंप्लाई हो गई भाई, देखो दो बात हो गई अपने पास, जब ये परपेंडिकुलर भी है और ओ आर यहां किसका काम कर रहा है, रेडियस का कर रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ, देखें ये 90 डिग्री है, ये रेडियस है, तो इसका मतलब ये है कि ये जो पी आर है ये मस्ट बी ए टेंजेंट, ये क्या होगा, टेंजेंट होगा ही होगा, है ना, हमने थ्योरम पढ़ी है भाई। ठीक है, तो आप इससे क्या बोल सकते हैं भाई, हमें पता है कि टेंजेंट और रेडियस के बीच में कितने डिग्री का एंगल होता है, 90 डिग्री का। अब अपने पास दो बातें हैं, 90 डिग्री का एंगल भी है, हमने सेमी सर्कल से बोला, और अपने पास रेडियस भी है, तो आप ये बोल सकते हैं कि P R must be a tangent. आप यहां से क्या बोल सकते हैं, therefore P R must be a tangent. ठीक है भाई, तो सिमिलरली आप बोल देंगे, सिमिलरली क्या बच गया आपका, P S, Q T and Q S are tangents. क्या हैं ये भी, क्या है भाई, टेंजेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, ये थी आपकी जस्टिफिकेशन। अगर आपसे एग्जाम में पूछी जाती है, पूछ भी ली जाती है भाई, तो आपने ये लिख देनी है। सभी क्वेश्चंस में सेम ही जस्टिफिकेशन चल रही है। और ये था आपका फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्ड, और इसकी कंस्ट्रक्शन आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख लेंगे। ठीक है, आपने कैसे बनाया है वही लिखना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो समझ आई है तो प्लीज़ आप मेरी मेहनत को देखते हुए चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर बताएं। Thanks for watching my video.